Vande Mataram students. Students, today's our subject is English. In English subject we start unit number two और यूनिट नंबर टू में हमने सेक्शन दूसरा किया, उसका मैंने वो Three Billy Goats जो चैप्टर था वो पूरा का पूरा मैंने आपको एक्सप्लेन किया। तो आज हम आगे करने वाले हैं, चलो स्टार्ट करें। Understanding the story. Students, सभी को स्टोरी समझ में आया Three Billy Goats की? यस यस, अभी आज आगे करते हैं कि क्या है। ए आंसर द क्वेश्चंस। यहाँ पर आज हम इस चैप्टर का एक्सरसाइज करने वाले हैं। सो लेट्स स्टार्ट इट। और पहला क्वेश्चन है आंसर द क्वेश्चंस। बच्चों यहाँ पर फाइव क्वेश्चंस है, सिक्स है, लेकिन सिक्स वाला क्वेश्चन हम टेक्स्ट बुक में ही करेंगे। सी हियर, आपके टेक्स्ट बुक में पेज नंबर ट्वेंटी सेवन, अगर आपके पास टेक्स्ट बुक है तो आप टेक्स्ट बुक निकालो बच्चों, अगर नहीं है तो आपको ये वीडियो अच्छे से देखना पड़ेगा। तो बच्चों चलो अभी हम इसकी जो एक्सरसाइज है वो नोटबुक में लिखते हैं। यहाँ पर हमें लिखने की स्पेस नहीं दी गई है। बच्चों मैंने आज क्वेश्चन और आंसर दोनों लिखे हुए हैं, तो आपको भी क्वेश्चन और आंसर दोनों ही लिखना होगा। सी हियर, तो अभी हम एक एक क्वेश्चन पे आते हैं। ए आंसर द क्वेश्चन, यहाँ पर क्वेश्चन है वो हम रीड करते हैं सबसे पहले। Where did the billy goats go? जो Billy Goats थे उसको कहाँ पर जाना था? The billy goats went to the hills to eat grass. Billy goats को जो दूसरी वाली हिल थी उस पे जाना था ग्रास खाने के लिए। Question number two, where did troll live? यहाँ पर हमें फोर ऑप्शन दिए गए हैं, तो हमें जो करेक्ट आंसर है उसको टिक करना है। टेक्स्ट बुक में भी देखो ऑप्शन दिए गए हैं, वो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। So where did troll live? Troll कहाँ पर रहता है? हॉल में, ब्रिज में, रोड में या हिल्स में? ट्रॉल है वो हॉल में रहता है, तो हम वहाँ पर टिक करेंगे। See question number three, okay यहाँ पर रीड करते हैं। Why didn't troll like billy goats travelling on the small bridge? What did he do? Troll को क्यों नहीं पसंद था कि Billy गोट है वो ब्रिज के ऊपर से जाए? अगर Billy Goats वहां पर जाएगी तो ट्रॉल क्या करेगा? तो उसका आंसर आएगा troll didn't like billy goats travelling on the small bridge because their voice disturb him. He went to the bridge to gobble them up.
ट्रोल को इसीलिए नहीं पसंद था वहाँ पर से जो गोट्स ट्रैवल कर रही थी वो, क्योंकि उसको वहाँ पर वो जा रहे थे तो उसको डिस्टर्ब हो रहा था, क्योंकि वो गाना गाते गाते जाते हैं तो इसीलिए उसको डिस्टर्ब होता है। तो अगर वो, वो उसको क्या करेगा ऐसा फिर पूछा है, तो उसका आंसर आएगा he went to the bridge to gobble them up. अगर वो वहाँ पर से जाएंगे तो वो उसको फटाफट से खा लेगा। इस तरीके से वो उसको आंसर देता है। Okay, now see next question, question number 4. What did troll say to Billy Goats? What did troll say to Billy Goats? जो ट्रोल है वो बिली गोट्स को क्या बोलता है? The troll say to the Billy Goats that he will gobble them up. वो इस तरीके से बोलता है कि मैं तुम्हें खा जाऊंगा, इस तरीके से वो बोलता है। He will gobble them up, इस तरीके से वो आंसर देता है। Now see question number 5, उसमें ए थोड़े से आंसर बच्चों बड़े हैं लेकिन आपको लिखना है, इससे ही आपके लिखने की प्रैक्टिस होगी। What did Billy Goat one say? What did Billy Goat one say? Billy Goat one said that don't gobble me up, I have brother far bigger than me and he did make a much nicer dish for your tea. वो इस तरीके से बोलता है कि मेरा बड़ा भाई है और वो मेरे से बड़ा है, इसीलिए तुम्हें उसे खाने में भी मज़ा आएगा। B, what did Billy Goat two say? Billy Goat two said that don't gobble me up, what I tell you is true. I have a brother far bigger than me and he did make a much nicer dish for your tea. वो भी इसी तरीके से आंसर देता है जैसे बिली गॉट वन ने दिया था, इसलिए ये दोनों सेम सेम ही है, थोड़ा सा ही सिर्फ डिफरेंट है। चलो अभी आगे का देखते हैं लास्ट वाला क्वेश्चन। सी हियर, यहाँ पर what did Billy Goat three say? जो बिली गॉट जो सबसे बड़ा वाला बिली गॉट है वो क्या बोलता है? Billy Goat three said that you will gobble me up. वो इस तरीके से आंसर देता है। बिली गॉट थ्री, क्या तू मुझे खाएगा, इस तरीके से वो आंसर देता है। तो हम वो लिखेंगे यहाँ पर। तो बच्चों यहाँ पर हमारे सारे के सारे जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर कंप्लीट होते हैं क्वेश्चन आंसर। अभी हम क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे कि उसमें क्या है। Let's see question number 6 में क्या है, चलो देखते हैं बच्चों।
Question number six, draw lines to match the words with their meanings. बच्चों यहाँ पर हमें क्या वर्ड्स दिए गए हैं और यहाँ पर उसके मीनिंग्स है और हमें चूज करना है और हमें मैच करना है। चेव यानी चबाना, चबाना उसका आंसर यहाँ पर है, इसलिए वहाँ पर हम मैच करेंगे। To crunch grit into small pieces with teeth, हमारे दांतों की मदद से जो खाने का टुकड़ा है उसको छोटे-छोटे पीसेस में क-, च-, चबाते हैं, इसलिए उस पे हम इस तरीके से मैच करेंगे। ईट, ईट का आंसर ये मीनिंग ये आएगा, to put food into the mouth. हमारा जो निवाला है हम वो मुंह में डालते हैं खाने के लिए। ईट। गोबल, गोबल, गोबल यानी जल्दी से खाना, to eat very fast. Clever, clever यानी होता है पढ़ाई में होशियार या किसी और चीज़ में होशियार। Quick at learning. Smart, smart यानी अच्छा सा दिखना। Looking neat and well dressed. Strong, strong यानी मजबूत, a person with powerful body and mind. So बच्चों ये सब कुछ आपको मैच करना है। ओके, अभी हम अगले पेज की ओर आते हैं। क्या है चलो देखते हैं। See here, listening and speaking, speak aloud. बच्चों ऐसे वर्ड्स हम हर बार करते आ रहे हैं। ये सारे वर्ड्स हैं राइमिंग वर्ड्स। राइमिंग वर्ड्स जिसमें फर्स्ट जो अल्फ़ाबेट होता है, फर्स्ट जो लेटर होता है वो चेंज हो जाता है और पीछे के जो लेटर है वो सेम ही रहते हैं। तो चलो रीड करते हैं। Billy, shilly, hilly, silly, hall, mall, Paul, sol, bun, fun, run, sun, dear, fear, here, near. Okay students, तो यहाँ पर हमने सारे वर्ड रीड कर दिए। अभी आगे देखते हैं। See next, language in use. Language in use ना, यानी कि ये थोड़ा ग्रामर का सेक्शन है। चलो देखें। A action words. Action words यानी कि हम कोई भी जो क्रिया करते हैं, एक्शन वर्ड वो क्रिया जो करते हैं, जैसे कि खाना खाना, गाना गाना, जंप करना, ये सारे हो जाते हैं हमारे action words. Action words verbs tell us about doing something. हम कुछ भी जो काम करते हैं वो हो जाता है हमारा action word. For example, she is eating an apple. तो बच्चों इसमें से जो एक्शन वर्ड है वो ईटिंग हुआ, यानी कि खाना खाना। हम ऐसे हाथ में पकड़ के निवाला मुंह में डालते हैं, यानी उसको ईटिंग बोलते हैं। तो ईटिंग है वो एक्शन वर्ड हुआ। अ बर्ड सिंग्स, गाना गाना, यानी कि हमें गाना गाने के लिए या फिर बोलने के लिए हमें अपने मुंह का यूज़ करना पड़ता है, माउथ का यूज़ करना पड़ता है, तभी हम बोल पाते हैं। तो सिंग्स हुआ ना एक्शन वर्ड। ओके, हमारी बॉडी से जो भी एक्शन होता है उस वो ही है एक्शन वर्ड। सो चलो आगे हम थोड़ा सा देखते हैं उसके थोड़े से क्वेश्चंस, तो हम इजीली अंडरस्टैंड कर पाएंगे। B, underline the action words in the sentences. यहाँ पर एक्शन वर्ड पे हमें अंडरलाइन करना है। See number 1, Mary and John are playing with balloons. Mary और जॉन बलून के साथ खेल रहे हैं। प्लेइंग हुआ ना एक्शन वर्ड, खेलना। A cow gives us milk. Cow जो है दूध देती है। देना, गिव्स यानी देना, वो एक्शन वर्ड हुआ। Billy goats lived near the mountain. Billy goats है वो माउंटेन के पास रहती है। रहना, lived. The birds were chirping aloud. जो बर्ड्स है वो अपना वॉइस निकाल रही है। चिर्पिंग यानी चिर्पिंग हुआ action word. Mona is reading a story. Mona story read कर रही है, यानी रीड करना, रीडिंग एक्शन वर्ड हुआ। Doctor Shah examines a patient. Doctor Shah है वो पेशेंट की जांच कर रहा है। एग्जामिन यानी जांच करना, वो हुआ action word. Now see next, number 7, my mother is cooking in the kitchen. मेरी मम्मी किचन में खाना बना रही है। खाना बनाना, cooking is action word. Number 8, my sister is playing with doll. मेरी सिस्टर है वो डोल से खेल रही है। खेलना, प्लेइंग, वो हुआ action word. I bath every day. नहाना, मैं रोज नहाती हूँ या नहाता हूँ, बाथ हुआ action word. Thampa is writing a letter. Thampa है वो अपना लेटर लिख रही है, तो राइटिंग हुआ ना एक्शन वर्ड, सो उस पर हम अंडरलाइन करेंगे। सो बच्चों अभी एक्शन वर्ड आपको अच्छे से समझ में आ गया रहेगा।
अभी आगे हम रीड करते हैं कि उसमें क्या है। See reading the picture. See the following picture and write the action words below them from the bubbles. Bubble. यहाँ पर एक बबल है, उस पर बहुत सारे एक्शन वर्ड दिए गए हैं और उसके नीचे पिक्चर दिए गए हैं और उस पर बॉक्स दिए गए हैं। तो ये मंकी है वो कौन सा एक्शन कर रहा है वो हमें यहाँ पर बॉक्स में लिखना है। उसके पहले हम सारे के सारे एक्शन वर्ड रीड करते हैं। एंग्री यानी कि गुस्सा करना, क्रेजी यानी पागलों जैसा बिहेव करना, हैप्पी यानी खुश रहना, सिटिंग यानी बैठना, स्टैंडिंग यानी खड़ा रहना, वॉकिंग यानी चलना, थिंकिंग यानी सोचना, येलिंग यानी चिल्लाना। अभी हम मंकी को देखते हैं कि वो क्या कर रहा है। पहला वाला जो मंकी है वो गुस्से में है। कैसा है? गुस्से में है। और गुस्से को बोलते हैं एंग्री। क्या बोलते हैं? Angry. So we have to write here angry. हम यहाँ पर क्या लिखेंगे बच्चों? हम यहाँ पर लिखेंगे एंग्री क्योंकि वो गुस्से में है। A N G R Y angry, A N G R Y. ये दूसरा जो मंकी है वो क्या कर रहा है? वो चिल्ला रहा है, वो चिल्ला रहा है और उसको बोलते हैं येलिंग। क्या बोलते हैं? येलिंग। तो हम यहाँ पर येलिंग लिखेंगे। Y E double L I N G yelling. अभी अगला अगला देखें मंकी। अगला मंकी है वो कुछ सोच रहा है यानी हो जाता है थिंकिंग। तो हम यहाँ पर थिंकिंग लिखेंगे। T H I N K I N G thinking. ये वाला जो मंकी है वो क्या कर रहा है? वो बैठा हुआ है यानी कि हम लिखेंगे यहाँ पर sitting, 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 S I double T I N G sitting, S I double T I N G sitting. Okay, ये भी सब सबको समझ में आया। अभी अगले पेज की ओर जाते हैं और वहाँ पर देखते हैं कि क्या है। राइटिंग रिडल, रिडल तो रिडल है यहाँ पर, वो हम देखते हैं क्या है। Do you know who am I? आपको पता है कि मैं कौन हूँ? चलो रीड करते हैं।
I give milk. I eat grass. I am a gentle unlike a dog. Now tell me, I am a blanks. बच्चों यहाँ पर पिक्चर देखो। I give milk, मैं दूध देती हूँ। I eat grass, मैं ग्रास खाती हूँ। और मैं एकदम जेंटल हूँ अनलाइक अ डॉग की तरह। Now tell me I am, क्या आएगा आंसर? आंसर आएगा I am a goat. ये पिक्चर देखो आपको पहचानना है कि मैं कौन हूँ और ये रीडल पढ़ के भी हमें पहचानना है कि ये कौन है। Okay, now see next study skill, word search, fill in the letter to complete the crossword puzzle. You can use the pictures as a clues. बच्चों यहाँ पर हमें पजल दिया गया है, वो हमें सॉल्व करना है, वो हमें सॉल्व करना है। यहाँ पर जो नीचे सारे बहुत सारे पिक्चर दिए गए हैं उसकी मदद से, और यहाँ पर हमें नंबर दिए गए हैं, तो हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे चलो देखते हैं। तो सबसे पहला वाला पिक्चर हम देखते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहला वाला पिक्चर किसका है? सबसे पहला वाला पिक्चर है पांडा का। So we write here panda, P A N D A, panda. अभी यहाँ पर जो पजल है उस पे भी हमें पांडा का स्पेलिंग कंप्लीट करना पड़ेगा। P A N D A, panda. Now see number two. Number two है एंट का picture. So we write here ant, A N T, ant. अभी पजल है उस पे हमें स्पेलिंग कंप्लीट करना पड़ेगा। नंबर टू पे देखो ए एन टी हो गया complete. Now see picture number three. Picture number three है टॉर्टोइस का। किसका? टॉर्टोइस। सो हम यहाँ पर टॉर्टोइस का स्पेलिंग कंप्लीट करेंगे, स्पेलिंग लिखेंगे tortoise, T O R tor toise, T O I S E, T O I I S E, tortoise. Okay, अभी हम ऊपर पजल में अभी लिखेंगे टॉर्टोइस का spelling T O R T O I S E, tortoise. Now see picture number four. Picture number four है बियर का।
बियर। अभी क्या करेंगे हम पजल में लिखेंगे B E A R. Number four पे देखें बी ई ए आर हो गया कंप्लीट। चलो अभी आगे के जो है वो पेज हमें टर्न करना पड़ेगा उसके लिए, तो हम पेज टर्न करके देखते हैं कि आगे का पिक्चर है रैबिट का। सो हाँ, यहाँ हम यहाँ पर रैबिट लिखेंगे R A double B I N T rabbit. अभी क्या करना है, अभी हमें पजल में लिखना होगा number five rabbit R A double B I T rabbit. Now see picture six. Picture six है फिश का। सो हम यहाँ पर फिश लिखेंगे F I S H fish. अभी हम पजल में लिखेंगे F I S H fish. Number six पे देखा हमने। अभी नंबर सेवन पे देखते हैं कि कौन सा पिक्चर है। See number seven. Number seven पे है पिक्चर हिप्पो का, तो हम यहाँ पर हिप्पो लिखेंगे H I double P O hippo. अभी हम पजल में लिखेंगे हिप्पो। यहाँ पर रहा number seven H I double P O hippo. Now see next picture number picture number eight. हम लाइन पे ही जाते हैं। एट यहाँ पर है। एट वाला जो पिक्चर है उसमें है camel camel C A M E L camel. अभी हम यहाँ पर कैमल ढूंढेंगे। Number eight camel C A M E L camel. Now see picture number nine L I O N lion. अभी पजल में हम लिखते हैं lion L I O N lion. Now see picture number ten owl का पिक्चर है ओ डब्ल्यू एल ओवल। अभी यहाँ पर हम पजल में लिखेंगे ओ डब्ल्यू एल ओवल। बच्चों नंबर इलेवन पे क्या है हम देख लेते हैं। नंबर इलेवन पे है fox फॉक्स। नंबर इलेवन पे है फॉक्स और वो ही लिखना सिर्फ बाकी है। सो हम यहाँ पर फॉक्स लिख लेते हैं। सारे के सारे पजल सॉल्व किए, इसीलिए लास्ट वाला पजल तो हमें ऐसे ही मिल गया। तो ये है बच्चों हमारा पजल। बच्चों यहाँ पर हमारी जो इसकी सेकंड चैप्टर की यूनिट टू की सेकंड चैप्टर की एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। आगे का हम अगली वाले वीडियो में देखेंगे। ओके बच्चों, अगले वाले वीडियो में मिलते हैं।